हेलो एवरीवन, नमस्कार। Model question paper set one राजनीति शास्त्र political science होने वाले exam 2021 के लिए वो most important करवा रहे हैं आपको model question paper with solution. आपको इसका करवाएंगे आंसर, एक क्वेश्चन चार ऑप्शन, उसको क्या आंसर होगा वो भी आपको करवाया जाएगा। स्टार्ट करते हैं। टाइम अलाउड तीन आवर्स मिलेगा, फुल मार्क्स सौ, पास मार्क्स थर्टी थर्टी थ्री में है। Candidates are required to give their answers in their own words as per as possible. आप चाहते हैं संभव शब्दों में ही उत्तर दें। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल फर्स्ट टाइम होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस अवश्य कर लेंगे। परीक्षार्थी प्रत्येक पद उत्तर के साथ खंड संख्या और प्रश्न संख्या अवश्य लिखें। देखिए यहाँ जनरल जनरल आपका इंस्ट्रक्शन है, उसको खुद पढ़ लीजिए क्या क्या आपका इंस्ट्रक्शन है, कितना मार्क्स हमसे पूछेगा आपको political science राजनीति शास्त्र में, वो कर लीजिए। ठीक है, आइए तो स्टार्ट करते हैं। ग्रुप ए यानी खंड ए में है। देखिए क्या है आपका क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कहता है आपका किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था, उस देश का नाम बताना है। देखिए उस देश का नाम था आपका फ्रांस। फ्रांस देश जो है नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था फ्रांस देश। आइए क्वेश्चन नंबर टू की आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कहता है बोल्शेविक क्रांति कहाँ हुई थी? तो याद रखिएगा बोल्शेविक क्रांति जो है आपका रूस में हुई थी। मिस टू का ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा, बोल्शेविक क्रांति रूस में हुई थी। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है देखिए आपका कि सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? याद रखिएगा सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति वो आपका थे मिखाइल गोर्बाचेव था। क्या था? सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति, सोवियत संघ कहा जाता है रूस को, अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव था, यानी कि option number B correct answer हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। खुले द्वार की नीति को किसने अपनाया? आप देखिएगा खुले द्वार की नीति को चीन ने अपनाया था। मिस फोर का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, खुले द्वार की नीति चीन ने अपनाया। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है आपका कौन आसियान सदस्य नहीं है? मतलब सदस्य जो है आसियान का सदस्य नहीं है। सिंगापुर, श्रीलंका, फिलीपींस, इंडोनेशिया। देखिएगा सिंगापुर जो है वो आसियान का सदस्य देश नहीं है। कौन आपका? सिंगापुर। फाइव का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छह की ओर। क्वेश्चन नंबर छह कहता है एशिया का वह कौन सा देश है जो अकेली जी एट का सदस्य है? वो देखिए आपका जापान है, यानी कि सिक्स का ऑप्शन नंबर सी का आंसर हो जाएगा। एशिया का एकमात्र जापान देश है जो अकेली जी एट का सदस्य है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? When was United Nations Organization established? अब देखिएगा संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना आपका 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को हुई थी।
आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है आपका, भारत से शांति सेना श्रीलंका कब भेजी गई थी? याद रखिएगा भारत से जो है श्रीलंका आपका 1987 में भेजी गई थी। भारत शांति सेना श्रीलंका 1987 उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में भेजी गई थी। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। शेख मुजीबुर रहमान किस देश के प्रधानमंत्री थे? वह देखिएगा बांग्लादेश के प्रधानमंत्री थे। आप देखिएगा शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के प्रधानमंत्री थे। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? देखिए सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन ढाका में हुआ था। मीन्स टेंथ का ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन ढाका में हुआ था। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। ग्यारह कहता है एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध किससे है? देखिए मानवाधिकार से। किससे है? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध जो है वो आपका मानवाधिकार से है। मीन्स इलेवेंथ का ऑप्शन नंबर सी का राइट आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है आपका सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? देखिए सुरक्षा परिषद में दस आपका जो है वो अस्थायी सदस्य है। मीन्स ट्वेल्थ का ऑप्शन नंबर सी का आंसर हो जाएगा। सुरक्षा परिषद में दस अस्थायी सदस्य हैं। आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन की ओर, तेरह नंबर की ओर। भारत का संविधान कब स्वीकृत किया गया था? देखिए भारत का संविधान उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में स्वीकृत किया गया था। पूछेगा क्वेश्चन भारत संविधान कब लागू किया गया तो कहना होगा उन्नीस सौ पचास ईस्वी में, और कब स्वीकृत किया गया भारत का संविधान तो कहना होगा उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है किस भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था? देखिएगा तेलुगु को किया गया। तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन भाषा तेलुगु का किया गया था। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ पार्टी की स्थापना की गई? Who among the following leaders founded Bharatiya Janata Jansangh party 1951 में किसने किया था? तो याद रखिएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा किया गया था। मीन्स फिफ्टींथ का ऑप्शन नंबर सी का आंसर हो जाएगा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ पार्टी की स्थापना की थी। आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह कर लेते हैं। क्वेश्चन सोलह कहता है किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ को प्राथमिकता दी गई थी? याद रखिएगा पांचवी पंचवर्षीय योजना में यानी पांचवी योजना में उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनासी तक फिफ्थ प्लान में गरीबी हटाओ प्राथमिकता दी गई थी पांचवी योजना में। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर आते हैं। सत्रह कहता है देश के विभाजन के समय नौ याशवाली नामक स्थान चर्चा में क्यों था? अब देखिए चर्चा में क्यों था, तो कि भारत के पाकिस्तान के बीच क्या था, जल विवाद के कारण चर्चा में था। मैं सेवेंटीन का ऑप्शन नंबर डी का आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। अठारह का दूसरी पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? देखिएगा पीसी महालनोबिस को तैयार किया गया था। दूसरी पंचवर्षीय योजना यानी कि पांच ईयर्स का प्लान होता है, ये तैयार पीसी महालनोबिस के द्वारा किया गया था। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है आपका देशी रियासतों के शासकों को दिया जाने वाला प्री प्रीवी पर्स किस वर्ष समाप्त कर दिया गया था? देखिएगा प्रीवर्स किस वर्ष समाप्त कर दिया गया था, तो ये आपका देखिएगा प्रीवर्स आपका 1971 ईस्वी में समाप्त कर दिया गया था। मीन्स नाइनटीन का ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा कि प्री प्रीवी पर्स समाप्त कर दिया गया था 1971 ईस्वी में। आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। क्वेश्चन नंबर 20 कहता है नीति आयोग का प्रधान अध्यक्ष कौन होता है? क्या नीति आयोग का प्रधान अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है, द प्राइम मिनिस्टर होता है नीति आयोग का प्रधान अध्यक्ष। Who is the ex officio chairman of NITI Aayog? तो होता है आपका द प्राइम मिनिस्टर. आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका 21 नंबर की ओर। 21 नंबर कहता है उन्नीस सौ सत्तर में जनता पार्टी के शासन में कौन प्रधानमंत्री बना था? आप देखिए सतहत्तर में जनता पार्टी के समय प्रधानमंत्री जो है बना था वो आपका थे 1971 में, वो थे आपका मोरारजी देसाई थे। मीन्स क्या होगा, 21 का ऑप्शन नंबर बी का आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी शासन में मोरारजी देसाई भारत के प्रधानमंत्री बने थे। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। क्वेश्चन 22 का निम्न में से किस पार्टी का गठन एक महिला नेत्री द्वारा किया गया था? आप देखिएगा ये किया गया था नेतृत्व द्वारा किस पार्टी का किया गया था? ये किया गया था भारतीय जनता पार्टी का। मिस हो जाएगा आपका जो है वो कहाँ गया, हाँ क्या कहता है आपका कि निम्न में से किस पार्टी का एक महिला क्षेत्री, ठीक है, एक महिला क्षेत्री के द्वारा किया गया था, तो आपका हो जाएगा 22 नंबर का आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पे तेलुगु देशम पार्टी जो दिया गया है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए कहता है किस पार्टी का गठन एक महिला नेत्री द्वारा किया गया था, वो था तृणमूल कांग्रेस। क्या हो गया, तृणमूल कांग्रेस जो है वो महिला पार्टी द्वारा किया गया था। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका तेईस की ओर। क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है आपका, क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है आपका किस भारतीय राजनीतिक दल को क्षत्रिय संगठन के रूप में जाना जाता है? तो जाना जाता है कांग्रेस पार्टी को। क्या जाता है? कांग्रेस पार्टी को क्षत्रिय संगठन के रूप में जाना जाता है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की। चौबीस कहता है उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस के विभाजन के समय उसका अध्यक्ष कौन था? और देखिएगा उसका अध्यक्ष आपका के कामराज था। मैं चौबीस का ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की। पच्चीस नंबर कहता है किस संविधान संशोधन को लघु संविधान की संज्ञा दी जाती है? देखिए लघु संविधान कहा जाता है बयालीसवें संशोधन यानी कि forty two forty second amendment को आपका संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है। बयालीसवां संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर। जय जवान जय किसान जय विज्ञान नारा किसने दिया था? देखिएगा अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा दिया गया था। जय जवान जय किसान जय विज्ञान नारा अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा किया गया था। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन सत्ताईस की ओर कह पढ़ते हैं। सत्ताईस नंबर कहता है उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच भारतीय राजनीति में किस पार्टी का वर्चस्व रहा था? याद रखिएगा वो पार्टी था आपका कांग्रेस पार्टी का वर्चस्व रहा था उन्नीस सौ बावन से सड़सठ के बीच में। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की ओर। जब इंदिरा गांधी पहली बार प्रधानमंत्री बनी तो किस किसकी सदस्य थी? याद रखिएगा वो सदस्य थी आपकी लोकसभा की। किसकी थी? लोकसभा की। जब इंदिरा गांधी पहले प्रधानमंत्री बनी तो लोकसभा की सदस्य थी। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। उनतीस नंबर कहता है आपातकाल की दमनात्मक कार्रवाइयों की जांच करने के लिए इनमें से कौन आयोग गठित किया गया था? उस आयोग का नाम देखिए था आपका शाह आयोग था, यानी कि क्या हो जाएगा आपका उनतीस का ऑप्शन नंबर बी का आंसर हो जाएगा। आपातकाल की दमनात्मक दमनात्मक कार्रवाई जांच करने के लिए शाह आयोग का गठन किया गया था। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस आपका एमसीक्यू लास्ट है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे political science राजनीति शास्त्र में। आम आदमी पार्टी गठन किस वर्ष हुआ था? देखिएगा आम आदमी पार्टी गठन वर्ष 2012 ईस्वी में हुआ था। मीन्स ऑप्शन नंबर ए का आंसर हो जाएगा कि आम आदमी पार्टी गठन 2012 में की हुआ था। आइए आते हैं ग्रुप बी खंड बी, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, फिर इन दी ब्लैंक पूछा जाएगा। डैश रूसी संघ के प्रथम राष्ट्रपति थे, वो आपको करना है तो कौन थे आपको देखिए देखिए गोर्बाचेव थे। कौन थे? गोर्बाचेव प्रथम राष्ट्रपति थे रूसी संघ के। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर। किस विश्व राजनीति में संयुक्त राज्य अमेरिका के वर्चस्व के बीच राजनीति का स्वरूप डैश हो गया था? तो वहां पर क्या गया था? एक ध्रुवीय हो गया था। तैंतीस का था सत्तावन में यूरोपीय डैश समुदाय की स्थापना की थी, तो याद किएगा वो आर्थिक समुदाय आर्थिक समुदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट कहता है विश्व व्यापार संगठन कार्यालय का कार्यालय कहाँ? देखिए जेनेवा में। कहाँ पे है? जेनेवा। विश्व व्यापार संगठन कार्यालय the office of world organisation का संभावना जो आपकी जेनेवा में है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस बढ़ते हैं। पैंतीस कहता है संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य संख्या कितनी है? देखिए दस है। कितना है? दस है। क्या कहता है? संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या दस है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। थर्टी सिक्स कहता है आपका प्रधानमंत्री ने डैश भारत की नई आर्थिक नीति का निर्धारण उन्नीस सौ इक्यानवे में किया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में किस पर किया था? नरसिम्हा राव ने। किसने किया था? नरसिम्हा राव ने भारत की नई आर्थिक नीति का निर्धारण उन्नीस सौ इक्यानवे में किया नरसिम्हा राव ने। आइए बढ़ते हैं थर्टी सेवन नंबर, लीटे डैश का एक उग्रवादी संगठन है। तो लीटे जो है देखिएगा श्रीलंका का एक उग्रवादी संगठन किसका है? वो श्रीलंका का है। सार्क डैश में अस्तित्व में आया था, देखिएगा 1985 में सार्क जो है वो अस्तित्व में आया था। कब आया था? उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में सार्क जो है अस्तित्व में आया था। आइए क्वेश्चन नंबर उनचालीस कहते हैं हरित क्रांति डैश संबंधित है। वो देखिए आपका आपका कृषि किस संबंधित है? कृषि संबंधित है। हरित क्रांति आपका कृषि यानी कि एग्रीकल्चर से लाभ पहुंचा।
आइए आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए आपका है फिर इन the blanks का। नाइनटीन एटी सेवन सतासी में डैश राष्ट्रपति जयवर्धने ने भारत से शांति संधि पर हस्ताक्षर किया, वो था देखिए श्रीलंका का। कहाँ थे? सतासी में श्रीलंका के राष्ट्रपति थे जयवर्धने ने भारत से शांति संधि पर हस्ताक्षर किया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा श्रीलंका, हो जाएगा यहाँ करेक्ट आंसर। आइए आते हैं ग्रुप सी जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन अति लघु उत्तर पर। गुट निरपेक्षता और तटस्थता में क्या अंतर है वो करना है। क्लास नोट से आप क्या समझते हैं उसके बताना है। फोर्टी थ्री का कहता है एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, what is Amnesty international, तो बताना है आपका। क्वेश्चन फोर्टी फोर है डोकलाम विवाद क्या है वो लिखना है। फोर्टी फाइव है भारत के दो राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के नाम लिखिए, दो राष्ट्रीय दल क्या नाम क्या लिखना है आपको, Bharatiya Janata party, Congress party, Aam Aadmi party, Bahujan Samaj party, कोई भी दो पार्टी का नाम लिख सकते हैं। फोर्टी कहता है दूसरी दुनिया का अभिप्राय क्या है, what is meant by second world. Forty seven कहता है भारत में आपातकाल किस प्रधानमंत्री द्वारा लागू किया गया था तथा यह किस वर्ष लागू किया गया था। आपातकाल जो है कब से लागू चल रहा है, तो चल रहा था आपका जवाहरलाल नेहरू के प्रधानमंत्री के समय आपातकाल स्टार्ट हुआ था। और आपातकाल कितना में है राष्ट्रीय आपातकाल, देखिए तीन तरह का आपातकाल होता है, राष्ट्रीय आपातकाल, प्रशासन लागू और वित्तीय आपातकाल। तीन सौ बावन में होता है राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ आठ, तीन सौ छप्पन में प्रशासन लागू होता है, तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल होता है। आइए आते हैं नेक्स्ट फोर्टी एट, एक ध्रुवीय विश्व से आप क्या समझते हैं वो लिखना है। फोर्टी नाइन कांग्रेस सिंडिकेट का क्या अर्थ है वो करना है। पचास से आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद थे। कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद जो है भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। क्वेश्चन अब आते हैं group D short answer type question से। सोवियत प्रणाली क्या थी वो लिखना है, उसी में और है पंचशील के सिद्धांतों को लिखें। बावन नंबर है पाकिस्तान की राजनीति में सेना की भूमिका का वर्णन करें और विविधता में एकता से आप क्या समझते हैं। तिरपन नंबर विलय पत्र किसे कहते हैं, आतंकवाद के विरुद्ध अमेरिका के विश्वव्यापी युद्ध का वर्णन करें। फिफ्टी फोर है उन्नीस सौ चौहत्तर के बिहार आंदोलन का वर्णन करना है और एक ध्रुवीय विश्व से आप क्या समझते हैं। पचपन नंबर लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की क्या भूमिका है और प्रीवी पर्स से आप क्या समझते हैं। देखिए प्रीवी पर्स पहले भी आया था, देखिए प्रीवी पर्स का जो है वो स्थापना आपका उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था और ये देशी रियासतों के शासकों को दिया जाने वाला प्रीवर्स जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में समाप्त कर दिया गया था। अब लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखिए, भारत का चीन के साथ संबंधों का वर्णन करना है आपको। संतावन नंबर है भूटान के विकास में भारत की भूमिका का वर्णन करें और उसी में है किन कारणों से उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस पार्टी विभाजित हो गई, बट गई थी, वो लिखना है आपको। अंठावन नंबर गठबंधन राजनीति में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों की भूमिका में कैसे वृद्धि हुई, उदाहरण दें। उसी में और दिया स्वतंत्रता के बाद भारत के समक्ष राष्ट्र निर्माण की चुनौतियों पर एक निबंध लिखिए। और आज का लास्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फिफ्टी नाइन नंबर उनसठ नंबर, चीन और भारत के मध्य विवाद के मुख्य बिंदुओं की विवेचना कीजिए। या तो लिख सकते हैं इसमें आप भारतीय राजनीति पर हरित क्रांति के प्रभाव का उल्लेख कीजिए। ये था आपका political science political science का सेट नंबर वन का क्वेश्चन आंसर एमसीक्यू था आपका, फिल इन द ब्लैंक्स करवा दिए और short answer, long answer, short answer सब चीज करवा दिया गया। टोटल उनसठ number political science. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, जरूर इसको शेयर कर दें, लाइक कर दें, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। और किसी टाइप का वीडियो चाहिए, कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो, जरूर आप कमेंट करें, उसका नेक्स्ट में आपको वीडियो दी जाएगी। Okay friends, thank you.